एक न्यू चैप्टर हम स्टार्ट कर रहे हैं और ये आपने अभी से पहले नहीं करा हुआ। हालांकि मैं यूनिट वन एक बार डिस्क्राइब करता हूं आपका। जो यूनिट नंबर वन है ना, उसमें पहला चैप्टर है शेयर कैपिटल, ठीक है। दूसरा चैप्टर है हमारा ESOP, employ stock option plan. तीसरे चैप्टर की मैं बात करूं तो यहां पे आ जाता है बाय बैक। चौथे चैप्टर का मैं बात करूं तो आ जाता है बोनस। पांचवें चैप्टर की मैं बात करूं तो राइट इशू। छठे चैप्टर की मैं बात करूं तो redemption of preference share, redemption of preference share. ये ना हमारा पूरा यूनिट है एक, यूनिट वन, जिसके ऊपर हम ये पूरा हमारा यूनिट है यूनिट वन। इसमें से एग्जाम में क्वेश्चंस आते ही आते हैं। सर कितने नंबर का इसमें से सवाल बन के आएगा एग्जाम में? तो इसमें से हमेशा ऑलवेज जो बन के आएगा आपके एग्जाम में वो फिफ्टीन मार्क्स का। अब कौन सा आएगा हम ये नहीं कह सकते। इस यूनिट में से हमने ये वाले चैप्टर अभी अभी जो चल रहा था हमारा, अब ये चैप्टर अकेला अलग कर दो और ये सारे चैप्टर अलग कर दो, बात बराबर है। यानी सर अगर मैं बात करूं ना तो ये तीनों चैप्टर आपका वन डे में खत्म होता है और ये वाला चैप्टर आपका मैक्सिमम से मैक्सिमम थ्री डेज में, और थ्री प्लस में मैं टू लेके चलूंगा मैं। सर थ्री प्लस में टू किस लिए? क्योंकि ये वाले जो चैप्टर है ना सारे छोटे छोटे हैं, एक दूसरे से लिंक है, और फाइनली जब ये वाला चैप्टर आएगा ना तो इसके अंदर आपका इस चैप्टर का भी थोड़ा बहुत आ जाएगा, इस चैप्टर का भी आ जाएगा, इस चैप्टर का भी आ जाएगा और इस चैप्टर का भी आ जाएगा, इसमें सारा इनकॉर्पोरेट हो जाएगा। तो मैं ना ये वाले चैप्टर आप सभी बच्चों को, ये वाला चैप्टर मैं वन डे इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इन सभी चैप्टर को दो दिन जो मैंने एक्स्ट्रा आपसे मांगा है ये इसी में मैं कवर कर लूंगा। यानी जब मैं redemption ऑफ preference share करूंगा ना तो उसी टाइम पे मैं बोनस इशू भी समझा दूंगा, बायबैक भी समझा दूंगा और आपका राइट इशू भी इसी टाइम पे समझाऊंगा जब हम ये चैप्टर पढ़ रहे होंगे ड्यूरिंग द आपका ड्यूरेशन में। फिर जैसे ही ये चैप्टर के सारे क्वेश्चन हम कंप्लीट कर लेंगे, जो भी पंद्रह सत्रह क्वेश्चन है कंप्लीट करेंगे, फिर हम इस पे आएंगे ना तो इस पे बस मुझे आपको बताना है कि देखो ये चीजें कर रखा है, आपको आता होगा ये चैप्टर।
तो इन चैप्टर के अंदर मच मोर टाइम हमें इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। तो इसलिए मैंने सबसे पहले जो चैप्टर पिक किया है यूनिट वन का, वो करा है redemption ऑफ preference share. और ये इसके अंदर से मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी होता है कि पंद्रह नंबर का सवाल पूछा जाए, क्योंकि फिफ्टीन और फिफ्टीन और करके आएगा, ऐसा रहेगा, तो इसमें से चांसेस है पंद्रह का पूछा जाए आपका, ठीक है ना। तो जब हम स्टडी कर रहे हैं तो क्लियर रहना, कोई बच्चा बीच में ये सोच के परेशान बिल्कुल भी ना हो कि सर हमारा बोनस इशू तो कराए नहीं, बायबैक तो कराए नहीं, या फिर आपने इसॉप का टॉपिक तो छोड़ दिया है। हाँ, जो इशू ऑफ शेयर्स है उसके अंदर इंटरेस्ट वाला टॉपिक मैं वीडियो अरेंज करके डालूंगा और उसके अलग से मैं डाउट सेशन लूंगा, मैं उसका, उसको इससे कंबाइन मत करना। लेकिन जब मैं ये चैप्टर आऊंगा तो मैं ये सारे टॉपिक्स कवर कर लूंगा। कई बार स्टूडेंट क्या करते हैं, बुक के हिसाब से सीक्वेंस से चले जाते हैं और वो बोलते हैं सर शेयर कैपिटल कराए तो आप इसॉप क्या नहीं कराओगे, क्या सर बायबैक नहीं कराओगे। इसलिए मैंने चैप्टर लिख दिया, हम ये सारा चैप्टर जब तक कंप्लीट नहीं करेंगे इस यूनिट को छोड़ने वाले नहीं है, दूसरे यूनिट पे नहीं जाएंगे। तो हम कर रहे हैं पहले start redemption of preference share. हमारा है chapter redemption of preference share. तो सर अगर redemption ऑफ preference share की हम बात करें, redemption of preference share, redemption of preference share, तो सबसे पहले हमें जानना होगा सर शेयर के कैटेगरी और शेयर कितने तरीके का होता है। तो अगर मैं बात करूं ना कंपनी का, किसी भी कंपनी के बारे में बात करें, हम बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे। अगर कंपनी की बात करें तो कंपनी ना अपना शेयर कैपिटल रजिस्ट्रेशन करवाता है और इस रजिस्ट्रेशन को ही हम पता है क्या बोलते हैं, ऑथराइज कैपिटल। इसको क्या बोलते हैं हम, ऑथराइज कैपिटल। और सर जब हम रजिस्ट्रेशन करवाते हैं जो भी नंबर ऑफ शेयर्स हो, तो इस ऑथराइज कैपिटल के अंदर दोनों बातें जुड़ी होती है। इसके अंदर इक्विटी शेयर कैपिटल भी होता है हमारा, और इसके अंदर हमारा preference share कैपिटल भी होता है, दोनों ही होता है। इसमें इक्विटी शेयर कैपिटल भी होता है और preference share कैपिटल भी होता है इसमें। तो सर इसमें preference share कैपिटल भी है और इक्विटी शेयर कैपिटल भी है। अब ये ऑथराइज में है। अब हम इक्विटी में से ना कुछ पार्ट इशू कर देते हैं, जिसको हम बोलते हैं इशूड कैपिटल, जो हम चैप्टर अभी तक पढ़ रहे थे इसमें पढ़ रहे थे। और preference share में से भी कुछ शेयर हम इशू कर देते हैं, इसमें से भी कुछ शेयर इशू कर देते हैं, जो कि आज हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे। मजे की बात है सर, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस देखिएगा, इन दोनों में डिफरेंस यह है कि इस वाले के अंदर डिविडेंड की हम बात करें ना, तो डिविडेंड यहां पे फिक्स नहीं होता, यहां पे डिविडेंड फिक्स नहीं होता, और यहां पे डिविडेंड पहले से ही फिक्स होता है, यहां पे पहले से ही डिविडेंड फिक्स होता है। यानी अगर कंपनी ने एक लाख रुपए कमाया है तो एक लाख रुपए के प्रॉफिट दो लोगों में बट जाते हैं, एक preference शेयर होल्डर के पास चला जाता है पैसा, एक इक्विटी शेयर होल्डर। लेकिन सर पहले किसके पास जाएगा? तो पहले जाएगा preference शेयर होल्डर के पास। तो प्रेफरेंस का मतलब यही हो गया प्रायोरिटी। और preference share कैपिटल अकेला ऐसे नहीं लिखा होता, इसके आगे जरूर लिखा होता है कोई ना कोई सर्टेन परसेंटेज, जैसे कि मैंने यहां पे लिख दिया है दस परसेंट। अगर मैंने यहां दस परसेंट लिखा है तो इसका मतलब सर अगर आपका एक लाख रुपए का preference share है, अगर आपका एक लाख रुपए का preference share है तो इस पे दस परसेंट का डिविडेंड पहले इस एक लाख में से दस हजार रुपए इसके खाते में चला जाएगा। अब जो बचेगा नब्बे हजार रुपए, वो नब्बे हजार रुपए डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा बिटवीन इक्विटी शेयर होल्डर में। यानी अगर हम इक्विटी शेयर होल्डर मान के चले के दस हजार है सर, तो बिल्कुल ये जो नब्बे हजार है ये दस हजार लोगों में डिवाइड हो जाएगा, that is आपका, आ, नाइन रुपीज, नाइन ही आएगा ना, हाँ नाइन रुपीज हर किसी को डिविडेंड मिल जाएगा। तो ये हो गया preference share डिविडेंड और ये हो गया इक्विटी शेयर डिविडेंड, ठीक है। तो अब इन दोनों में डिफरेंस, हमारे एग्जाम में डिफरेंस नहीं पूछा जाता। अब preference share के अंदर भी दो पार्ट होता है हमारा, एक होता है हमारा क्यूमुलेटिव, एक होता है नॉन क्यूमुलेटिव। तो अगर मैं preference share के टाइप की पूछा जाए मेरे से, सर preference share होता है कितने टाइप का है, तो हम दो तरीके के preference share इशू करते हैं। सर दो तरीके का preference share कौन सा इशू कर देते हो, एक कर देते हैं क्यूमुलेटिव, एक कर देते हैं नॉन क्यूमुलेटिव। सर इन दोनों में फर्क क्या है क्यूमुलेटिव और नॉन क्यूमुलेटिव में? अब जिस साल प्रॉफिट होगा सिर्फ उसी साल हम कंपनी डिविडेंड देंगे अपने डिबेंचर शेयर होल्डर को। अगर आपका नॉन क्यूमुलेटिव है तो मान लेते हैं जीरो वन ईयर के अंदर हमारा जीरो वन ईयर के अंदर कंपनी लॉस में रही, तो ऐसे सिचुएशन में ना तो इक्विटी वाले को डिविडेंड कभी मिलने वाला है इस साल में और ना ही किसको मिलेगा। लेकिन अगर क्यूमुलेटिव preference share की बात करें तो जीरो वन ईयर में अगर कंपनी किसमें रही, लॉस में रही, तो इस साल मान लेते हैं इसका डिविडेंड दस हजार बन रहा है, तो इन फ्यूचर जब कभी भी कंपनी प्रॉफिट में आएगी तो जितना पुराना डिविडेंड इसका नहीं मिल पाया था उन सभी को जोड़ करके उसको डिविडेंड दिया जाएगा। That is क्या हो गया, क्यूमुलेटिव। क्या कर दिया हमने, जोड़ दिया। और नॉन क्यूमुलेटिव में जिस साल आपको लॉस होने की वजह से नहीं मिला डिविडेंड, भूल जाइए, वो डिविडेंड आपको कभी भी मिलेगा। सर जब जब इक्विटी शेयर था ही तो preference share लाने की क्या जरूरत हुई? अपने वोटिंग पावर को डाइल्यूट करने के लिए। preference share होल्डर के पास पावर कम होता है compare to equity share holder, यानी ये भी एक तरीके से कंपनी का ऑनर ही है, लेकिन इतना ज्यादा पावर नहीं होता, इसको वोटिंग पावर नहीं मिलता, इसको वोटिंग पावर मिल जाता है। मतलब किसी चीज में कंपनी में कोई ज्यादा मेजर चेंजेस करना हो ना तो इक्विटी शेयर वाले मीटिंग बिठा के कर सकते हैं, लेकिन preference share वाले के पास राइट नहीं है कि वो कर सकते हैं। तो सर preference share इशू ही क्यों किया जाता है? कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका इन्वेस्टमेंट करने का थॉट ये होता है कि हमें फिक्स अमाउंट तो मिले एटलीस्ट। अब दो तरीके के, मैंने बोला भैया यहाँ करोगे तो दस परसेंट फिक्स मिलेगा ही मिलेगा, और यहाँ कुछ नहीं पता, बीस भी मिल जाए और जीरो भी, तो आप यहीं पे जाना पसंद करोगे, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में preference share, तो लॉ क्या कहता है इस सिचुएशन में जो हमारा preference share है, preference share में हमारा एक लॉ और एक कानून बनाया गया स्पेशली गवर्नमेंट का। हमारा यहाँ पे सेक्शन लेके आया गया सेक्शन 55, सेक्शन 55 लाया गया, और ये सेक्शन 55 लाया गया कि आप preference share को रिडीम करोगे, preference share को आप क्या करने वाले हो, रिडीम। मैंने बोला सर मैंने इशू तो कर दिया, बोला आप जब कभी भी इशू करोगे ना किसी भी preference share होल्डर को, जब कभी भी इशू करोगे तो आप उसके पैसे रिटर्न करना कंपलसरी है, आपको इसके पैसे रिटर्न करने होंगे एक सर्टेन टाइम पीरियड के बाद। ऐसा नहीं है इक्विटी में, ऐसा नहीं है आपने मेरी कंपनी में पैसे लगाए मैं कभी आपके पैसे वापसी ही नहीं करूँगा, मेरी मर्जी। अगर मेरी इच्छा बनती है बीच में कि मैं वापस करना चाहता हूं तो फाइन कर दूँगा, मेरा मन नहीं कर रहा वापस करने का, मेरे पास नहीं है, हम हम नहीं करेंगे। लेकिन preference share में नहीं है। preference share में कंपनी ने बोला कि भैया आप जब पैसे लोगे ना तो सेक्शन 55 लेके आए किसका सर, कंपनी एक्ट का, कंपनी एक्ट 2013। हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं सर redemption की बात कर रहे हैं, तो हमें ये सेक्शन का ज्यादा ध्यान रखना ज्यादा जरूरी है। इशू का पार्ट हमारे सिलेबस में है ही नहीं, और इशू क्या होता है, जैसे इक्विटी करते हैं वहाँ पे बस preference share कैपिटल लगा दिया जाता है और कोई फर्क नहीं है। तो बोला गया सर आपको ना इस preference share होल्डर को पैसे रिटर्न करने हैं। रिटर्न करने, जब हम किसी के पैसे रिटर्न कर देते हैं ना, अगर हम किसी का पैसा क्या कर दें, रिटर्न कर दें, तो उसी को बोला जाता है, जब किसी के पैसे को रिटर्न करते हैं तो उसी को बोला जाता है redemption करना। पहले तो पॉइंट क्लियर होना चाहिए, उसी को क्या बोलते हैं हम? redemption. सर अब उसके पैसे आपको रिटर्न करने जरूरी हैं। जब आपको उसके पैसे रिटर्न करने तो कब करने हैं? लॉ कहता है सर उसके पैसे आप 20 साल के अंदर अंदर रिटर्न करिए। आप किसी भी preference share होल्डर के पैसे को अपने पास इन्वेस्टमेंट के रूप में 20 साल से ज्यादा टाइम के लिए रख ही नहीं सकते, ये लॉ नहीं अलाउड करता। मान लेता हूं आपसे मैंने preference share करा, preference share आपने मेरी कंपनी में पैसे लगाए, कितने पैसे लगाए सर? आपने लगा दिए 10 लाख। उस 10 लाख पे हर साल तो मैं डिविडेंड दे ही रहा हूं, आपके पैसे मुझे 20 साल के रिटर्न करने हैं। अगर 20 साल तक मैंने रिटर्न नहीं करा तो हमारे ऊपर कंपनी एक्ट एक्शन लेगी और हमारी कंपनी पे पेनल्टी फाइन भी लगाया जाएगा। लेकिन लॉ ने बोला सर 20 साल, लेकिन सम कंपनी ऐसे हैं, कुछ कंपनी ऐसे हैं जहां पे ये टाइम पीरियड हम 20 साल नहीं देंगे, उसके बजाय हम कितना दे देंगे, 30 ईयर। कुछ ऐसी कंपनी है जिसको हम थोड़ा ज्यादा रिलैक्सेशन देंगे कि अपने preference share होल्डर के पैसे कि कब वापस कर सकते हो, 30 साल बाद। सर ऐसे कौन से कंपनी है? कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है, पावर जनरेशन कंपनी है, पेट्रोलियम कंपनी है, तो ऐसे कंपनी क्या कर सकते हैं, उसके पैसे को रिफंड कर सकते हैं 30 साल में। सर अगर वो 30 साल में रिफंड करेंगे तो कोई कंडीशन भी है? जी हाँ, इसके ऊपर कंडीशन लगाया गया कि आपको 30 साल का टेन्योर तभी दिया जाएगा, आपको हर साल हर साल लगभग लगभग 10% पार्ट भी आपको रिडीम करना है। यानी आपको 30 साल के टाइम दिया गया तो 20 साल के एक्सपायरी जैसे खत्म होगा, जैसे ये एक्सपायरी खत्म हो जाता है उसके बाद आपको हर साल 10 10 10 परसेंट करके खत्म करना है और 10 सालों में पूरा कंप्लीट ही कर देना है। समझे क्या क्राइटेरिया रखा गया? यानी सर ऐसा नहीं है कि इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी हो तो 30वें साल में पैसा रिटर्न, नहीं, आपको पैसा रिटर्न करना स्टार्ट कर देना होगा कब, 20 साल के एक्सपायरी के बाद। और 20 साल के एक्सपायरी के बाद जब आपके रिटर्न करना हम स्टार्ट करेंगे तो 10-10 परसेंट मिनिमम क्राइटेरिया, आप चाहो तो 21वें साल में पूरा रिटर्न कर दो, आप चाहते हो पांचवें साल में preference share होल्डर का पैसा वापस करना तो पूरा करिए, कोई लॉ आपको मना नहीं करेगा, लेकिन इससे ज्यादा टाइम के बाद मना करेगा लॉ आपको। तो सर ये कुछ लॉ हैं जो कि हमें पढ़ना है, ये सारी बातें कहां लिखा हुआ है, सेक्शन 55 में। अब मजे की बात है सेक्शन 55 में यह भी लिखा है, और इसके बाद सेक्शन 55 एक बात तो ये बोलता है 20 साल वाली बात, दूसरी बात क्या बोलता है सेक्शन 55 के आप जब कभी भी रिडीम करेंगे तो fully paid up, fully paid up share, ऐसा नहीं कि आप पार्टली पेड अप शेयर को भी रिडीम कर लें, आप फुल्ली पेड अप शेयर्स को ही रिडीम करेंगे। रिडीम करने का मतलब क्या है, पैसे वापस करना। अब चैलेंज हमारे पास निकल के आता है, सर आप रिडीम तो करोगे, तो रिडीम जब आप करोगे तो पैसे दोगे कहां से आप इनको? आपको रिडीम करोगे तो दोगे कहां से? तो बोला भैया इनको गवर्न सेक्शन 55 करता है, तो सेक्शन 55 ही आपको बताएगा कि पैसे कहां से आएंगे। उन्होंने बोला इसके पैसे को रिटर्न करने के लिए आपके पास तीन ऑप्शन अवेलेबल है। तीन ऑप्शन अवेलेबल दिया उन्होंने। सर तीन ऑप्शन कौन सा अवेलेबल दिया उसने? नंबर वन कहा कि आप इनके पैसे को, नंबर दो और एक ले लेते हैं नंबर तीन, तीन ऑप्शन दिए उन्होंने। बोला सर सबसे पहले आपके पास ऑप्शन नंबर वन अवेलेबल है कि आप ऐसा करिए, आप इसके पैसे को रिटर्न करना चाहते हैं अगर, तो आप ना आउट ऑफ प्रॉफिट कर दीजिए, यानी आपके पास प्रॉफिट कमा कमा के जो पैसा आप इकट्ठा कर रहे हैं ना, उस प्रॉफिट में अगर आपके पास बैलेंस अवेलेबल है तो वहां से आप इसको रिडीम कर दीजिए, मतलब उसके पैसे लौटाने हैं ना तो उस प्रॉफिट में से निकाल के दे दीजिए। दूसरा बोला गया अगर आप प्रॉफिट नहीं कर सकते तो आपको करना होगा फ्रेश इशू। फ्रेश इशू यानी आप नए और शेयर इशू करके पैसा जमा करिए और उनको लौटा दीजिए, किसको? पुराने वाले को। अब जब नए फ्रेश इशू को लौटाने की बात आई तो यहां दो कंफ्यूजन क्रिएट हुआ, सर हम कौन से वाले नए इशू करेंगे? क्या हम यहां पे preference share इशू करेंगे हम, क्या हम preference share कैपिटल इशू करेंगे या फिर इक्विटी शेयर इशू करेंगे हम? तो लॉ ने बोला भैया आप दोनों करिए, आप दोनों करिए, या preference share करने का मन करता है preference share करिए और इक्विटी करने का मन करता है इक्विटी। मैं अभी इस पे सवाल भी लूंगा, क्वेश्चन भी लूंगा, पूरा क्लियरिटी आ जाएगा थ्योरेटिकल। मैं थ्योरेटिकल को इसके बाद के चैप्टर में इन डेप्थ में ही लेके जाऊंगा, क्योंकि भैया पिछली बार ऑनर्स का पेपर जब हुआ था तो कम से कम मैंने देखा था 30 से 35 नंबर का एमसीक्यू पूछा गया था थ्योरी के बेस पे, और उसमें से ये सारे पॉइंट्स भी पूछ लिए गए थे। सिर्फ प्रैक्टिकल क्वेश्चन करने से नहीं होगा, आप थ्योरेटिकल भी करना होगा। और ये सारी बातें जो मैं आपको बता रहा हूं, हालांकि अगर आपने अच्छे से पढ़ाई करी हो सेमेस्टर 3 में तो वहां पे कंपनी लॉ के अंदर इसमें से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, तो जो कंपनी लॉ के अंदर पढ़ते हो वही पढ़ रहे हैं। दूसरा ऑप्शन बोला गया सर आप बोथ से कर सकते हैं, इसका इंतजाम बोथ से। सर बोथ का मतलब क्या हो गया, आप या तो कर लीजिए थोड़े से फ्री रिजर्व, फ्री रिजर्व या आउट ऑफ प्रॉफिट कह लूं, मैंने फ्री रिजर्व को ना इसे आउट ऑफ फ्री रिजर्व भी कह देते हैं इसको, मैं एक और नाम लिख देता हूं आउट ऑफ प्रॉफिट, और इसको हम फ्री रिजर्व भी कह देते हैं। एक वर्ड आ ही गया मन में, तो आप कर लीजिए फ्री रिजर्व, या फिर आप कहां से कर लीजिए सर, आप कर लीजिए fresh issue. Sir fresh issue करके, यानी हम पैसे रिटर्न करने की बात कर रहे हैं ना, बड़ी बेसिक सी बात है। हमें क्या रिटर्न करना है, पैसे वापस करना है। तो पैसे वापस करने के लिए पैसे का ही तो इंतजाम करना है। तो पैसे के इंतजाम में बोला गया आउट ऑफ प्रॉफिट कर लीजिए या फिर फ्री रिजर्व कर लीजिए, या फिर आप नए शेयर इशू कर लीजिए, पैसा आएगा आप preference शेयर होल्डर को दे दीजिए, पैसे चुकता कर दोगे, या फिर ऐसा कर लीजिए थोड़े जो प्रॉफिट पड़े हैं वो दे दीजिए और जितना कम पड़ रहा है उसके लिए आप फ्रेश इशू कर दीजिए और फिर ले सकते हैं। लेकिन बोला गया भैया तुम पुराने preference share के पैसे वापस नहीं कर रहे हो और फिर preference share इशू करके फिर ले लोगे, तो आपने क्या करा, आपने डेट को सिर्फ और सिर्फ शिफ्टिंग किया है, पेमेंट करने के आप कैपेबल नहीं हो, आपकी कंपनी की हालात खराब चल रहा है। इसका मतलब यानी मेरे पास बहुत सारा कर्जा है और मैं एक लोन ले लूं और दूसरे लोन का पेमेंट करूं, फिर लोन ले लूं फिर दूसरे लोन का पेमेंट करूं, तो मेरे, इसका मतलब मेरी कंपनी के हालात ठीक नहीं है। सेम इसी पैटर्न की बात करूं, थोड़ा सा मुझे याद आया है कि बहुत लोग क्रेडिट कार्ड पे यही काम करते हैं, एक क्रेडिट कार्ड का पेमेंट दूसरे में ट्रांसफर, दूसरे का तीसरे में ट्रांसफर, थोड़ा सा अपने बर्डन को कम करते हैं। तो लॉ ने कहा कि भैया तुम preference share इशू करो, लेकिन इसमें हम कंडीशन लगा रहे हैं। कंडीशन ये लगा रहे हैं कि 75% preference share जो पुराने हैं वो बोले कि आप preference share को इशू करके ही पेमेंट कर दो, हम परमिशन दे रहे हैं तब कर पाओगे। यानी 75 शेयर जो पुराने preference शेयर होल्डर हैं वो आपको परमिशन दे दे कि फ्रेश इशू करो तभी आप कर पाओगे। या फिर आपको कौन दे दे, आपको सीएलबी अप्रूवल दे दे। सीएलबी का मतलब है कंपनी लॉ बोर्ड। यहां पे कंपनी लॉ बोर्ड का मतलब होता है ट्राइब्यूनल। क्या होता है हमारा ट्रिब्यूनल? ट्रिब्यूनल क्या होता है? कोर्ट होता है। सबसे पहले पता है क्या होता है, हमारा केस जाता है, आ, जैसे कि हमारा कोर्ट का भी ना सेक्शन डिवाइडेड है। एक सबसे पहले आप लड़ोगे जिला के बेसिस पे, जिला के बाद जाओगे आप स्टेट के बेसिस पे, स्टेट के बाद जाओगे आप नेशनल के बेसिस पे, नेशनल के बाद जाओगे आप इंटरनेशनल। तो ये सीक्वेंसिंग है। लेकिन आप जिला तक तो आप तब पहुंचोगे जब आप पहले पुलिस थाने में रजिस्ट्रेशन कराओगे, केस बनेगा। पुलिस थाने से पहले जाता है मजिस्ट्रेट के पास। मजिस्ट्रेट कौन होता है? जो कि आईएएस ऑफिसर वगैरह उस कलेक्टर होते हैं। गांव में तो और भी चेन होता है, मुखिया, मुखिया से यहां जाता है। तो सेम ऐसे हमारा केस जो है ना सबसे पहले ट्रिब्यूनल के पास जाता है। ट्रिब्यूनल उसको अगर देखता है, सारी चीजें बताता है। अगर वहां से बात नहीं बन पाई तो फिर हम उससे ऊपर जाते हैं, फिर हम लास्ट में कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट से फिर आगे फर्दर बढ़ता है। तो ट्रिब्यूनल कौन है? जो हमारी सारी समस्याओं का समाधान करेगा। अगर वो ट्रिब्यूनल बोल देता है, पहले ये हुआ नहीं करता था, लेकिन 2013 एक्ट के अंदर ये लाया गया। अगर वो बोलता है कि भैया ठीक है तू इशू कर लो यार, परमिशन दे दिया तो हम कर पाएंगे। समझ में आ रही है बात? सबसे बड़ा चैलेंज और सबसे बड़ी दिक्कत कब आई, अब जब मैं एग्जांपल लूंगा तो आप देखिएगा तब आपको पता चलेगा ये हुआ क्या और ऐसा क्या करना चाह रहे हैं ये।
बोला गया सेक्शन 55 कहता है कि भाई तुम preference share को इशू करो, हम कुछ नहीं कहेंगे, आप जो मर्जी करो हम कुछ भी नहीं कहेंगे। लेकिन जब सेक्शन 55, क्योंकि जब कानून बनता है ना तो सारी चीजों को देख के बनाया जाता है। मैं आपके सामने एक पुरानी वाली बैलेंस शीट रखने जा रहा हूं, हालाँकि इस चैप्टर के अंदर जितने भी बैलेंस शीट बनाएँगे, इस किताब के अंदर ही जितने भी बैलेंस शीट बनाएँगे, सिर्फ सारी नई बैलेंस शीट बनेगी जो कि हमारी कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग शेड्यूल 3 वाली होगी। लेकिन समझ में ना हमें ज्यादा ना पुरानी वाली से अच्छे से आ जाता है, क्योंकि हम पढ़ते स्टार्टिंग से यही है। तो ये हमारा बैलेंस शीट, ये क्या हमारा बैलेंस शीट है। बच्चों के डाउट नीचे तो नहीं चले गए, ठीक है। ये बैलेंस शीट है, आपको अच्छे से पता है इधर क्या लिखते हैं हम सर, लाइबिलिटी, इधर क्या लिखते हैं अमाउंट, इधर क्या लिखते हैं हम एसेट्स, इधर क्या लिखते हैं अमाउंट, इधर मान लेते हैं फिक्स एसेट्स है, फिक्स एसेट्स मान लेते हैं 5 लाख का है। इसके बाद करंट एसेट्स मान लेते हैं 2 लाख का है। इसके बाद इन्वेस्टमेंट वगैरह मान लेते हैं, इन्वेस्टमेंट मान लेते हैं आपका 7-8 लाख रुपए का है। तो टोटल हमारे कंपनी का वैल्यू जो है वो कितने का है, 15 लाख। सर ये 15 लाख का है। अब मैंने बोला कि हमारे पास equity share capital, equity share capital basically लिखते नहीं है हम, पता है क्या लिखते हैं यहाँ पे, शेयर कैपिटल लिखते हैं। शेयर कैपिटल के अंदर दो भाग होते हैं जो कि पहले नोट्स टू अकाउंट्स में चला जाता है कि इक्विटी शेयर कैपिटल होगा और preference share कैपिटल होगा। सर मैंने मान लिया कि मेरा यहाँ पे इक्विटी शेयर, मैं ऐसे समझा रहा हूं, मैं अमाउंट डायरेक्ट लिख दूँगा, ये 3 लाख रुपए है और ये हमारा 2 लाख रुपए है, यानी सर इक्विटी शेयर ये कितने हो गए हमारे 5 लाख रुपए। इसके बाद हमारा डिबेंचर जो है, डिबेंचर जो है वो डिबेंचर कितना है सर हमारा, वो हो गया 10 लाख रुपए। कानून कहता है कि अगर आपका डेट इक्विटी रेशो ना, डेट इक्विटी रेशो अगर आपका टू इज टू वन है तो आप सही रास्ते पे चल रहे हो। अगर आपको लोन चाहिए ना तो बैंकर सबसे पहले आपका डेट इक्विटी रेशो चेक करेगा, टू इज टू, यानी अगर आपका कैपिटल 2 रुपए है तो आपके ऊपर कर्जा 4 है तो चलेगा, 2 आपका पैसा लगा हो और 4 रुपए का बाहर का पैसा लगा हो तो चलेगा, लेकिन आपका पैसा 1 रुपए लगा है और कर्जा आपके 10 रुपए है तो दिक्कत है। डेट इक्विटी का मतलब क्या होता है सर, ये डेट है और ये क्या है इक्विटी, यानी 1 रुपए इक्विटी के बदले 2 रुपए तक का कर्जा बिजनेस के अंदर हेल्दी माना जाता है।
आपको सुन के अजीब लगेगा सर एक रुपए का हमने पैसा लगाया, दो का कर्जा तो खराब ही चल रहा है। नहीं, बिजनेस हेल्दी माना जाता है। अभी बड़ी सिंपल सी बात है, आपने केसेस देखे होंगे जो कि अडानी ग्रुप के साथ चल रहा है, तो उनका कैश, जो आपका कैश रेशो है और डेट इक्विटी रेशो बहुत बिगड़ा हुआ है उनका। सिर्फ इसी बात पे ऑब्जेक्शन लगाया है क्योंकि उनका कैपिटल कम है और डेट बहुत सारा है। तो कह रहे हैं भैया तुम्हारा डेट इक्विटी रेशो ही खराब है तो तुम्हारी कंपनी का भरोसा कैसे करें हम। मेजर वहाँ पे ये है। उनका करंट रेशो बहुत बिगड़ा हुआ है, करंट रेशो हमारा टू इस टू वन होना चाहिए, लेकिन उनका बहुत बेकार जा रहा है वहाँ पे, तो इसलिए ऑब्जेक्शन उठाया जा रहा है। तो बड़ी सीधी सी बात है ये है, लॉ ने हमारे साथ क्या गेम खेला, लॉ ने बोला कि भैया अब लॉ अपनी जगह सही है, अगर हम preference share को रिडीम करते हैं, ठीक है ना, अगर हम preference share को रिडीम करते हैं तो शेयर कैपिटल कौन है सर, शेयर कैपिटल ऑनर है। यानी ऑनर कितने का है सर, यहाँ पे देखा जाए तो ऑनर हमारा यहाँ पे कितने का है सर, पाँच लाख रुपए का है। लॉ कहता है कि आप कभी भी जीवन में, लाइफ में कभी भी ऑनर अपना कैपिटल नहीं निकाल सकता, एक बार लगा दे तो लाइफ में कभी भी नहीं निकाल सकता। लॉ ने यह लिखा हुआ है। सर क्यों नहीं निकाल सकता? अगर लॉ बोल दे कि भैया अपना कैपिटल रिडीम करो तो ऐसे तो ये भी क्या करेगा, रिडीम हो जाएगा, ठीक है ना, और रिडीम होने के बाद ये भी बच जाएगा जीरो, और ये भी इक्विटी वाले भी अपने पैसे निकाल लेंगे, ये भी जीरो। तो इस कंपनी के अंदर मालिक तो बचा ही नहीं, कंपनी तो बिना मालिक का चलने लग जाएगा ऐसे। तो लॉ कहता है कि कोई भी ऑनर, कोई भी ऑनर किसी भी कंडीशन में अपने कैपिटल को रिडीम नहीं कर सकता। आप समझना, क्योंकि बिजनेस चलाने वाला कौन है, ऑनर है। अगर ऑनर ही अपने पैसे निकाल के साइड हो जाए, मैंने इस कंपनी में पैसे लगाए तीन लाख रुपए और मैं बोलता हूँ मैं अपने इक्विटी को वापस बाय बैक कर लेता हूँ, इसको बाय बैक बोला जाता है इक्विटी के लिए, और preference share को वापस के लिए redemption बोला जाता है। तो मान लेते हैं आप सभी ने, अगर मान लेते हैं तीन लाख रुपए कंपनी में लगाए हुए हैं, तो आप सब ऑनर हो, आप सब बोलो पैसे वापस करो, मैंने क्या करें आपके पैसे वापस कर दिए, मैं मतलब कंपनी आपके पैसे वापस, तो यहाँ पे इक्विटी शेयर कितना बचा, जीरो। फिर preference share को भी बोला बीस साल के बाद वापस करो, उसको भी कर दिया, तो यहाँ पे शेयर कैपिटल कितने बच गए, जीरो बच गए ना। और जब हमारे कंपनी के अंदर ऑनर ही नहीं है, माल, जिस दुकानदार के अंदर मालिक नहीं, वहाँ तो चोरी चोरी पड़ा हुआ है, कुछ तो होगा ही नहीं। तो लॉ ने रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि सर आप ना इसको कम नहीं कर सकते, आप इसको यानी जो ये आपका, आप इसमें हेर फेर करिए, दो को तीन ले जाइए, तीन को दो ले जाइए, अल्टा पल्टी करिए, लेकिन याद रखिएगा इसको आप घटा नहीं सकते। आपने इसको घटा दिया तो फिर आपके ऊपर पेनल्टी लगाया जाएगा।
तो सर अब इसको घटा नहीं सकते, लेकिन आपका लॉ बोलता है कि आपको redemption करना है 20 साल के अंदर, तो ये क्यों लाए लेके आए फिर आप? अगर आपको घटाना ही नहीं था तो ये क्यों नहीं लेके, ये क्यों लेके आए? लॉ ने कहा देखो मैं सीधी सी बात जानता हूं, इसको घटा नहीं सकते, लेकिन इसको मेंटेन रखने का मैं आपको तरीका जरूर बता दूंगा। यानी सर मेंटेन रखने का तरीका का मतलब यानी आप इसका जैसे ही पेमेंट करोगे, पेड करोगे, तो आपने क्या करना है, यहां से ये दो रुपए हटा, यहां से ये दो, दो लाख रुपए हटा, यानी मान लेते हैं कि यहां से क्या हटेगा, आप इसको रिडीम करोगे ना तो ये यहां से हटा, इसकी जगह पे मैं दो रुपए कुछ और बैठा दूंगा, तो आपका कैपिटल कितना रह जाएगा पूरा, पांच ही, यानी इसके हटा के कुछ और डलवा दूंगा आपसे वहां पे, ताकि आपका इन्वॉल्वमेंट बना रहे उसके अंदर, ऐसा नहीं कि मालिक ही छोड़ के भाग जाए, समझ रहे हो? तो सर क्या क्या कहा उसने, आप ध्यान से समझना इस बात को। लॉ ने कहा कि आप इसका पेमेंट करिए आउट ऑफ प्रॉफिट से, आउट ऑफ प्रॉफिट से। सर आउट ऑफ प्रॉफिट का मतलब आपके पास अगर कोई भी पैसा पड़ा हुआ है, जैसे आपके पास जनरल रिजर्व है, आपके पास प्रॉफिट एंड लॉस का बैलेंस है, कोई भी पैसा पड़ा हुआ, अभी हम आएंगे आउट ऑफ प्रॉफिट पीछे क्या होता है, तो कोई भी पैसा पड़ा हुआ है तो पहले इसमें से पैसे निकाल के पेमेंट जरूर करेंगे, लेकिन इस पैसे को आपको रिजर्व कर देना है कैपिटल redemption रिजर्व में। लॉ कहता है इस पैसे को आप क्या करिए, यहां पैसा, क्योंकि जो आपका जनरल रिजर्व होगा ना, मैं थोड़ा सा जनरल रिजर्व भी यहां पे थोड़ा सा चेंजेस करके लिख देता हूं सो that आपको थोड़ा क्लियर रहे। मैं यहां पे इसका अमाउंट भी बदल देता हूं, इनफैक्ट हटा देते हैं इसको, अमाउंट यहां पे कर देते हैं सात लाख रुपए और यहां जीआर कर दिया, मान लेते हैं हम तीन लाख रुपए, ठीक है, सही चल रहा है हमारा, कोई दिक्कत नहीं है, सात पंद्रह चल रहा है। तो इसने कहा कि आपके अगर जनरल रिजर्व में पैसा है, आपके प्रॉफिट एंड लॉस पैसा है, तो उससे पहले पैसा निकाल लीजिए। मेरे वाले एग्जाम्पल के अंदर देखिए पैसा है और मुझे कितने के पेमेंट करने हैं, preference share कैपिटल के करने हैं, कितना पेमेंट करना है हमें, दो लाख रुपए, तो हमारे पास पैसा कितना है, तीन लाख रुपए, तो मैं यहां से निकालूंगा दो लाख रुपए और इस पैसे को निकाल के ऐसा नहीं कि उसको पेमेंट कर देंगे, क्योंकि प्रॉफिट कभी पैसा होता ही नहीं है, पैसा तो हमारे बैंक साइड में होता है करंट लाइबिलिटी में, है ना। अगर मैं बोलूं मैं आपको प्रॉफिट में से पैसे दे रहा हूं तो प्रॉफिट में से पैसा अल्टीमेटली तो कैश ही दूंगा ना, प्रॉफिट तो कभी देखा ही नहीं होता कैसा है, तो बस वो मेंटेन करके रखता है। तो हमने क्या करा, यहां से प्रॉफिट में से पैसा निकाल के इस पैसे को कहीं और हटा के रख देना है, that is कहां पे रख देना है, कैपिटल redemption रिजर्व। यानी सर आप इसका करना चाहते हो, इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में आज के बाद बोलने वाला हूं मैं C R R, C R R exam में आप ऐसा कैपिटल redemption रिजर्व ही लिख के आओगे। तो सर अब मैं इसको शिफ्टिंग करके दिखाता हूं, यानी ये यहां से मैं रिडीम करूंगा तो रिडीम करूंगा तो ये यहां से गायब हो गया और यहां पे एक नया आ जाएगा क्या, सी आर आर दो रुपए। और मजे की बात है, और क्या होगा, ये भी कितना हो जाएगा, एक लाख। मैच तो हो ही नहीं रहा। अरे भैया पेमेंट किया है तो ये कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ध्यान देना, आप ध्यान से देखना। तो ये देखो कितना हो गया टोटल, छह सात तेरह और आठ पांच तेरह। तो यानी अब नए वाला देखा जाए तो कितना हो गया, तेरह लाख। बैलेंस शीट मेरा मैच है, बैलेंस शीट पे तो कोई फर्क नहीं पड़ा ना, तो बड़ी सीधी सी बात है। अब मुद्दे की बात है सर, आप सीआरआर में अगर डाल दिया तो ये पांच लाख रुपए आपका जो था, उसने बोला सर पांच लाख रुपए ना आपका जो होना चाहिए ना शेयर कैपिटल की जगह पे एक वर्ड यूज कर दिया, हाँ चलो ये, लेकिन शेयर कैपिटल तो स्टिल आपका देखा जाए तो शेयर कैपिटल पांच लाख नहीं है, क्योंकि ये पांच लाख तो बचा ही नहीं, आपका शेयर कैपिटल तो बच गया कितना, तीन लाख, और जो सीआरआर है अलग से आ गया दो लाख, तो आपकी कंडीशन तो टूट गई ना यहां पे। आपने बोला शेयर कैपिटल को हम कम ही नहीं करने देंगे आपको, लेकिन यहां तो कम हो गया शेयर कैपिटल। सेक्शन 55 ने बोला रुको, आपने जो ये दो लाख रुपए यहां पे अलग से रखा है ना सीआरआर में, आप कभी इस्तेमाल ही नहीं कर सकते इसका, सिर्फ एक रीजन की वजह से इस्तेमाल कर सकते हो, वो भी शेयर इशू करने के लिए, फ्री के बोनस शेयर इशू करने के लिए। यानी सर आपके सीआरआर में पैसा पड़ा है, इस पैसे को आप यूज नहीं कर सकते। चलो आपका मन कर रहा है यूज करने का करो, और मन कर रहा है तो आप क्या करो सर, बोनस इशू कर दो। आप क्या कर दो, बोनस इशू। जैसे ही बोनस इशू करोगे तो आपका यहां पे दो लाख रुपए प्लस हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा, जीरो। तो अल्टीमेटली वहीं चले जाएंगे। यानी आपको ऐसे रिस्ट्रिक्ट करा, आपको redemption करने का ऑप्शन दिया गया लेकिन आपको बांध दिया गया। तो यानी बोला गया आप पेमेंट कैसे करोगे, out of profit. Out of profit में से पैसा सबसे पहले कहां ट्रांसफर मारोगे ले जाके, सीआरआर में। और सीआरआर का पैसा भी इस्तेमाल नहीं करना। सीआरआर का पैसा सिर्फ एक काम के लिए इस्तेमाल हो सकता है, वो भी बोनस शेयर। तो जैसे ही सीआरआर को आप इस्तेमाल करने के लिए जाओगे शेयर कैपिटल बढ़ जाएगा, अल्टीमेटली वहीं पहुंच जाएंगे हम। दूसरा ऑप्शन बोला गया सर आप फ्रेश इश्यू से कर सकते हो। चलिए आप फ्रेश इशू से कर सकते हो। कहानी दोबारा से हम वहीं पे लेके जाते हैं, इस पूरी कहानी को फिर से हटा देते हैं, जो पहले की कहानी थी हम वहीं पे लेके चलते हैं। हम पहले की कहानी को वहीं लेके चलते हैं, इसको हटा के।
यानी अब मैं कहना चाह रहा हूं कि हम सीआरआर क्रिएट नहीं करेंगे। मैं कहना चाह रहा हूं सीआरआर क्रिएट नहीं करेंगे। मैं कहना चाह रहा हूं अब मैं फ्रेश इशू से करूंगा, आप बताओ क्या करोगे? तो फ्रेश इशू से जैसे ही करोगे तो आप दो लाख रुपए का फ्रेश इशू करोगे ना, तो बोला हां, तो ये यहां से गया और यहां पे एक नया इक्विटी शेयर कैपिटल आ गया, कितने का हो सकता है नया preference share कैपिटल आ गया, ये तो मेंटेन ही हो गया। इसकी पेमेंट करने की बारी आए तो जो आपने फ्रेश इशू करा वहां से दो लाख आया, आपने इसको देख निपटा दिया, हमारा कोई फर्क ही नहीं पड़ा बैलेंस शीट में। तो ये दो ही मेथड बताए हुए हैं। अभी सीआरआर पे आएंगे, टेंशन मत लीजिए। अभी सीआरआर और काफी क्वेश्चन भी करेंगे बेसिक बेसिक। तो अभी मैं सिंपल सा क्या बताना चाहता हूं, सेक्शन 55 ने क्या बोला, सेक्शन 55 बेसिकली बोलता है आप preference share को रिडीम करिए, लेकिन कंपनीज एक्ट क्या कहता है कि भैया अपने शेयर कैपिटल को आप रिड्यूस रिड्यूस करना है तो उसके जगह पे एक चीज हटाओगे तो उसके जगह दूसरी चीजें आपको रखनी पड़ेगी, यानी टोटल पांच लाख मेंटेन होना चाहिए। और redemption करने के इसलिए दो तरीके बताए गए, या तो आप क्या करो वहां पे आउट ऑफ प्रॉफिट करो या फ्रेश इशू करो, या दोनों मिला के भी कर सकते हो। जैसे मेरा मन कर रहा है यहां पे भैया मैं फ्रेश इशू एक लाख कर दूं, एक लाख जनरल रिजर्व ले लूं, तो एक लाख मिला के ये चार लाख हो जाएगा और सीआरआर में कितना चला जाएगा। समझ में आया मैंने क्या बोला? जैसे मैंने बोला फिफ्टी फिफ्टी कर लेते हैं दोनों, तो दो लाख का रिडीम करूंगा तो दो लाख का रिडीम में फ्रेश इशू एक लाख आ गया। अब एक लाख रुपए का और इंतजाम करना है, वो कहां से ले लेंगे प्रॉफिट, तो जनरल रिजर्व से निकाल के कहां भेज देंगे सीआरआर में, तो अल्टीमेटली ऊपर का पांच लाख का प्रोविजन मेंटेन हो जाएगा। समझ में आ रही है बात आपको? तो इसका मतलब सर यानी हमें preference share रिडीम करना भी कंपलसरी है और हमारा शेयर कैपिटल कम भी नहीं होना चाहिए। इसलिए बोला गया कि जब कभी भी आप preference share को रिडीम करोगे तो आउट ऑफ प्रॉफिट या आउट ऑफ रिजर्व करोगे, या फ्रेश इशू से करोगे या बोथ से कर सकते हो। सर अब मुद्दे की बात है सर, आउट ऑफ प्रॉफिट और आउट ऑफ जब भी होगा तो यहां का पैसा आपको यूज पेमेंट के लिए नहीं करना है, यहां का पैसा आपको यूज करना है ट्रांसफर करने के लिए। अब बताओ कहां ट्रांसफर करेंगे यहां का पैसा? तो सीधी सी बात है, इस पैसे को पहले हम कहां कर देंगे ट्रांसफर, कैपिटल redemption रिजर्व में। अब मुझे बताना कि यह पैसा होगा कहां पड़ा हुआ। सर ये पैसा होगा कहां, बड़ी बेसिक सी बात है, लाइबिलिटी में। अब इससे जब आप पैसा निकालोगे तो लाइबिलिटी को खत्म करने के लिए जनरल एंट्री देखो, आपका क्या हो जाएगा, आपका फ्री रिजर्व डेबिट हो जाएगा। फ्री रिजर्व क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, है कि नहीं? और आप एक और लाइबिलिटी क्रिएट कर रहे हो तो वो क्या हो जाएगा, टू सीआरआर। जर्नल एंट्री भी देख लो। तो जब कभी भी हम रिजर्व से पैसे निकाल के कहां दे देंगे, सीआरआर में, तो क्या एंट्री बनेगा, फ्री रिजर्व डेबिट और टू सीआरआर। अब एक क्वेश्चन बच्चों का आता है, सर अगर रिजर्व के अंदर पहले ये बता दो कि फ्री रिजर्व होता क्या क्या है। तो फ्री रिजर्व आपका हो सकता है जनरल रिजर्व, मैं लिख देता हूं फ्री रिजर्व या फिर आउट ऑफ प्रॉफिट में क्या क्या हो सकता है। तो फ्री रिजर्व हो सकता है हमारा, फ्री रिजर्व हो सकता है हमारा पॉइंट नंबर वन, शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा general reserve. Point number two profit and loss. Point number three workman compensation reserve. Point number four, point number four और कौन से रिजर्व होते हैं, एनी अदर फ्री रिजर्व कर देता हूं, एनी अदर, मैं अभी लिस्ट दे दूंगा, इसका दिखा दूंगा, मैंने लिखा हुआ है वो दिखा दूंगा, ठीक है। यानी इसको कॉल करते हैं फ्री रिजर्व। लेकिन सर रिजर्व एंड सरप्लस नहीं लिखा यहां, रिजर्व एंड सरप्लस में सिक्योरिटी प्रीमियम भी आता है रिजर्व एंड सरप्लस के अंदर, क्योंकि एक रिजर्व एंड सरप्लस ना हेडिंग है, तो रिजर्व एंड सरप्लस नहीं लिखा, सिर्फ यही दो है। आउट ऑफ फ्री रिजर्व का मतलब है इस प्रॉफिट को खर्च करने के आप अपनी जहां इच्छा है वहां खर्च करिए, कोई गवर्नमेंट आपसे एक शब्द भी नहीं पूछेगा कि ये प्रॉफिट गया कहां, आपने कमाया खर्च करो आप। लेकिन एक होता है हमारा वो रिजर्व जिसके लिए आप फ्रीली नहीं होते, जैसे सिक्योरिटी प्रीमियम, उसको खर्च नहीं करना। वो पांच जगह बताया हुआ था यूज करने के लिए सेक्शन 52 सबसेक्शन 2 के अंदर, कहां कहां पे सर, कहां कहां बताया गया था, वहां बताया गया था एक तो बोनस इशू, बाय बैक और फिर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस राइट ऑफ, तो वो जो चार पांच जगह बताया गया था वहां के लिए। समझ में आई बात आपको? सर फ्रेश इशू के अंदर preference share और इक्विटी शेयर आ गया, और यहां बोध में फ्री रिजर्व में भी आपको पता चल गया कि क्या आ गया। तो अब सबसे पहले तो इसकी जर्नल एंट्री आपको समझ में आया लॉजिकली। अब पता है दिक्कत क्या आता है, आपको ना पैसे की जरूरत है, मान लेते हैं। अब दिक्कत पता है कहां आता है, बच्चे परेशान जो होते हैं, और इस वजह से काफी बच्चों का आंसर अलग आता है, लेकिन बच्चे डर जाते हैं। मान लेते हैं मेरे पास जनरल रिजर्व में एक लाख रुपए है और पी एंड एल के अंदर मेरा मान लेते हैं दो लाख रुपए है, करेक्ट। यहां पे मेरे कितने हैं, दो लाख, टोटल तीन लाख हो गए, पांच तीन आठ सात पंद्रह, ठीक है ना। अब मुझे अगेन मैं बोलूं कि मुझे क्या करना है, इसको हटा देते हैं एक पल के लिए, इसको हटा देते हैं, हटा दिया, और हम इसको लेके चलते हैं, इसको लेके चलते हैं, इसको भी हटा देते हैं। चलो भाई preference share, और इसको हमें रिडीम करना है। तो आप बोलोगे सर हमें पहले मैंने बोला आउट ऑफ प्रॉफिट करना है, तो क्या हमारे पास प्रॉफिट अवेलेबल है दो लाख रुपए का इसको रिडीम करने के लिए? तो हाँ सर, दो लाख रुपए से तो ज्यादा है। प्रॉफिट का मतलब है चाहे प्रॉफिट बोल लो चाहे फ्री रिजर्व बोल लो, ठीक है दोनों। क्या हमारे पास दो लाख का इंतजाम है इसको रिडीम करने के लिए? तो जवाब सर हाँ, दो की जगह पे हमारे पास कितना है, तीन। अब बच्चा कंफ्यूज होता है, सर, एक लाख रुपए ये लें और एक इसमें से लिए, ये फिर दोनों इसी में से ले लें। तो आपकी इच्छा है जैसे मर्जी जो मर्जी इस्तेमाल करिए, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। तो कुछ बच्चे पता है क्या इसमें से प्रॉफिट यूज करने के लिए क्या कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा आप। मान लेते हैं एक बच्चे ने आंसर किया सर प्रॉफिट एंड लॉस को डेबिट कर दिया और आपने क्या कर दिया, जनरल रिजर्व को डेबिट कर दिया। एक लाख यहाँ से ले लिया, एक लाख यहाँ से ले लिया और इस पैसे को भेज दिया कहाँ पे आपने, सीआरआर में दो लाख रुपए। एक बच्चे ने क्या किया सर, एक बच्चे ने कर दिया GR account debit to CRR, कितने रुपए, दो लाख रुपए। ठीक है, एक बच्चे ने क्या कर दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पचास हजार इससे निकालते हैं, बाकी जीआर से ले लेते हैं 1.5 लाख और टू सीआरआर ले लेंगे, टू सीआरआर दो लाख। यानी तीनों बच्चों ने अलग अलग एंट्री करा, तीनों बच्चे का हंड्रेड परसेंट ठीक है, तीनों बच्चों का हंड्रेड परसेंट ठीक है। समझ में आई बात आपको?
सर जनरल रिजर्व एक ही लाख।
जनरल रिजर्व दो लाख है ना, अच्छा पी एंड एल कर रखा है, थोड़ा सा गलत हो गया, ध्यान देना, मैं इसको थोड़ा शिफ्टिंग कर दूँ, मैं जो ले रहा था इसको इधर ले आते हैं और इसको इधर ले जाते हैं, ठीक है। अब अब वो मैंने सोचा कि मैंने यहाँ रख रखा है, तो आप वो टेंशन मत लीजिएगा, कोई बच्चा इस पे क्वेश्चन, ठीक है। तो यानी आप जो आपके पास फ्री रिजर्व का क्राइटेरिया दे रखा है, क्या होता है फ्री रिजर्व, उसमें से अगर बहुत सारे ऑप्शन, बहुत सारे जगह पैसे हैं तो आप कहीं भी पैसा इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कुछ फ्री रिजर्व ऐसे होते हैं, जैसे कि आपका फ्री रिजर्व मैंने लिखा वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व, ये रिजर्व अगर इसके अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी बना हुआ है तो उतना यूज नहीं करना, उसके अलावा अगर एक्सेसिव बना लिया है आपने तो यूज कर सकते हो। तो सर फ्री रिजर्व होता क्या है, कुछ बच्चे बता भी रहे हैं कि सर डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व भी होगा क्या, मैं अभी बता देता हूं फ्री रिजर्व कौन से हैं, फ्री रिजर्व कौन से नहीं है। तो ये बातें देख ही लेते हैं तो टेंशन ही खत्म हो जाएगा। ये आपकी किताब की सारी बातें मेरे पास लिखी हुई है। तो सर क्या कहता है, डिविजुअल प्रॉफिट, फ्री प्रॉफिट, वो वाले प्रॉफिट जो फ्री है other than available dividend, dividend के अलावा सर एक तो सरप्लस का पैसा, एक सर जनरल रिजर्व जो मैं बता ही रहा था आपको, एक डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व और फंड, ये भी हमारा फ्री रिजर्व का ही पार्ट है। एक कौन सा आपका रिजर्व फंड, कोई भी नाम से दे दे, एक इंश्योरेंस फंड हो सकता है, एक वर्कमैन कंपनसेशन फंड हो सकता है, वर्कमैन एक्सीडेंट कंपनसेशन फंड हो सकता है, कॉन्टिजेंसी रिजर्व हो सकता है, प्रोविजन रिजर्व हो सकता है, आपका प्रोविजन फॉर टैक्सेशन हो सकता है। हर किसी के आगे नोट लिखा हुआ है, नोट में यही लिखा हुआ है कि जैसे मान लेते हैं वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व है और हमारे पास वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व जो है ना वो हमने बना रखा है, मान लेते हैं कि पांच लाख रुपए, इतना डिटेल में जाने की जरूरत नहीं, बस बता रहा हूं कितना बना रखा है, पांच लाख। उसमें से तीन लाख का क्लेम आया हुआ है, यानी तीन लाख रुपए किसी वर्कर को मुझे पेमेंट करना है। हमारे पास फंड में कितना पड़ा हुआ है, पांच लाख, तो हमारे पास फ्री वाला कौन सा अवेलेबल है सिर्फ, तो वो दो यूज कर सकते हैं। यही नोट में लिखा हुआ है कि ऐसे जिसके आगे नोट मैंने लिखा है ना, तो मतलब वहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वो रिजर्व है भैया जो कि फ्री नहीं है, सरकार से बिना पूछे इसको छू भी नहीं सकते। सबसे पहला कौन सा, फिर आपका पूछना पड़ेगा सर, परमिशन लेना पड़ेगा। इसके बाद कैपिटल redemption जिसको सीआरआर बोल रहे हैं, और ओल्ड और या फिर ओपनिंग बैलेंस। फिर प्रॉफिट प्रायर इनकॉर्पोरेशन और प्री इनकॉर्पोरेशन आपके सिलेबस का पार्ट है नहीं, वैसे मैं बता देता हूं, कई बार ना हमें कंपनी बनने से पहले ही प्रॉफिट हो जाता है, क्योंकि कंपनी बनने में छह महीने लग गए, लेकिन हम काम थोड़ी ना रोकेंगे, हम पार्टनरशिप फर्म है, पार्टनरशिप से हम कंपनी में जा रहे हैं, तो पार्टनरशिप में तो काम चल ही रहा है ना। तो किस दिन से हमारा कंपनी कमेंसमेंट होगा, तो प्रायर इनकॉर्पोरेशन होता है, bcom ऑनर्स का पार्ट होता है, प्रोग्राम के अंदर अभी है नहीं, हम बाद में इसको अलग से देख लेंगे इसमें कि कैसे करा जाता है। इसके बाद sir revaluation reserve, revaluation reserve तो बहुत सारा बारहवीं में किया होगा, एसेट्स का वैल्यू बढ़ गया घट गया, जो रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाते थे। Profit on on sale of fix assets तो सर ये भी नहीं होगा। डिबेंचर redemption रिजर्व जिसको हम क्या बोलते हैं सर, डी आर आर, आगे आएगा चैप्टर उसमें भी देखेंगे। सर डेवलपमेंट रिबेट रिजर्व ये भी हम आगे देखेंगे, इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस रिजर्व ये भी। तो ये कुछ काइंड ऑफ रिजर्व है, अगर आपको बैलेंस शीट में दिखता है तो इस पैसे का भूल के भी इस्तेमाल मत करना, क्या बनाने के लिए, सीआरआर बनाने के लिए। और अगर इस टाइप के नाम आपको बैलेंस शीट में दिखता है तो इनका नाम इस्तेमाल कर सकते हो कहां पे सर, सीआरआर। तो मैंने यहां बड़े कम वर्ड लिखे हैं, लेकिन बस एक मोटा मोटा टेंटेटिव आइडिया दे दिया है मैंने कि कैसे लिखेंगे सर। लेकिन जे आर तो एक लाख है, अच्छा अभी वो बच्चे बोल रहे थे जी आर एक लाख है, वो मैंने चेंज कर दिया, ठीक है ना, यहां तक हर किसी को क्लियर है। अब सर मुद्दे की बात ये आ गई सर, ठीक है सीआरआर भी बन गया, फ्रेश इशू भी बन गया, बोथ भी हो गया, क्या क्या कंडीशन लिखी हुई है वो जो किताबों में लिखी हुई बातें हैं ना वो मैं एक बार रीड कर देता हूं। वैसे मेरा ऐसे रीड करने का मन नहीं करता क्योंकि मैं पहले ही बता चुका हूं इन सारी बातों को, तो बस रीड करना है। सेक्शन 55 इसको गवर्न करता है सर, आप पढ़ लीजिएगा अपनी किताब में से। कहता है कि no issue irredeemable preference share, कहता है कि आप कोई भी शेयर ऐसा नहीं इशू कर सकते जो कि इररिडीमेबल हो, मतलब जिसको वापस पैसा ना देना हो। आपको redemption करना है 20 साल के अंदर, लेकिन redemption एक्सीड हो सकता है 20 साल से जगह 30 साल। कब? जब कंपनी का, कंपनी के पास कुछ पावर है। कुछ ऐसे एग्जांपल है जहां पे 30 साल मिलेगा। टेलीकम्युनिकेशन कंपनी है, इंडस्ट्रियल कंपनी है जो कि सोशल डेवलपमेंट का काम कर रही है, आपका पावर जनरेशन कंपनी है, पेट्रोलियम कंपनी है, इनको 30 साल का वक्त दिया जाता है। लेकिन मैंने इसके अंदर आपको 10% वाली बात यहां नहीं लिखी, लेकिन वहां पे बता दिया। और दूसरा आपका ट्रिब्यूनल जो हमें अप्रूवल देगा, वो दोनों बातें वहां पे मैंने अलग से बता दिया आपको। यहां तक क्लियर है पॉइंट आपको? तो इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाना। 20 साल और 30 साल आप पढ़ना चाहते हैं, आपकी किताब में गिवन है, आप वो पढ़ सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ समझ में आ जाएगा आपको इजीली। चलिए सर, अब क्वेश्चन आता है, इतनी देर से इतनी सारी बातें कर ली, C R R, C R R, C R R, लेकिन सवाल ये आता है सर सीआरआर बनाना कितना है, यानी सीआरआर बनाना कितना है। सीआरआर तो बोला गया भैया सीआरआर बनाना है equal to redeemable Redeemable equal to redeemable equal to redeemable. आ Vishnu अभी मैं पहले अपना कॉन्सेप्ट खत्म कर लूं, फिर आप सभी को मौका दूंगा बात करने के लिए, जो भी होगा देखेंगे, या शॉर्ट फॉर्म में लिख देते हैं। C R R is equal to आपका जो redemption करोगे ऑफ preference share कैपिटल, यानी अगर आपको preference share कैपिटल दो लाख का रिडीम करना है, preference share कैपिटल दो लाख का रिडीम करना है, तो सीआरआर कितना बनाना है आपको? सिर्फ दो लाख का बनाना है। ऐसा नहीं कि प्रॉफिट में तीन लाख पड़ा हुआ तो चलो डाल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कितना बनाओगे? दो लाख का ही बनाओगे। कितने बनाने वाले हो? दो लाख का ही। ये क्या दिक्कत आ रही है? अभी हैंड रेज का डाउट बिल्कुल भी नहीं लेंगे, अभी पहले हम कॉन्सेप्ट को खत्म कर लें। अमाउंट लेकिन सर जीआर में ठीक है, वो अमाउंट बता दिया मैंने, लिख दिया यहाँ पे। पहले कॉन्सेप्ट क्लियर करने दीजिए, जितना मुझे आता है मैं तो बता दूं, तभी तो आपके सवाल पूछूंगा। तो सबसे पहले सीआरआर का ये सवाल आता है, लेकिन सर लेकिन एक दिक्कत है, जब आप फ्रेश इशू करोगे क्या तब भी सीआरआर बनाना है? तो जवाब जब फ्रेश इशू कर ही दिया तो सीआरआर बनाने की जरूरत, क्योंकि अगर फ्रेश इशू हो गया तो कैपिटल तो हमारा कंपनसेट हो गया, तो सीआरआर बनेगा ही नहीं। लेकिन दोनों अगर कर रहे हैं फ्रेश इशू भी और, और जनरल रिजर्व भी, तब बनाना पड़ेगा। कितना बनाना पड़ेगा? तो बोला गया sir redemption value of preference share, यानी sir redemption value of preference share का मतलब यहां पे आप कंसीडर करना फेस वैल्यू, यहां पे कंसीडर करना फेस वैल्यू। कुछ एक एग्जांपल मैं लेने वाला हूं। मान लेते हैं कि मैंने टेन परसेंट, आप बताइएगा इसके ऊपर, वैसे क्वेश्चन मैंने लिखा हुआ है ऑलरेडी, लेकिन ऐसे ही कर लेते हैं। पॉइंट नंबर वन, मान लेते हैं टेन परसेंट मुझे preference share कैपिटल रिडीम करना है, रुपीस है दस लाख का, तो मेरा आंसर बताइएगा क्या होगा हमारा सीआरआर, सीआरआर कितना बनेगा बताइए फटाफट, सीआरआर कितना बनेगा? कितना redemption करना है हमें? दस लाख, तो कितना बनेगा? दस लाख। दूसरा क्वेश्चन, अगर टेन परसेंट, दूसरा question, ten percent preference share capital हमें रुपीस दस लाख रुपए का है और रिडीम करना है एट टेन परसेंट प्रीमियम पे। टेन परसेंट प्रीमियम का मतलब हम आपको एक्स्ट्रा पैसा देंगे, तो इसका मतलब हमें preference share होल्डर को, preference share होल्डर को जो लौटाना है पैसा, दस लाख तो देना ही देता, प्लस में दस परसेंट और ज्यादा देंगे, यानी सर कितना, ग्यारह लाख रुपए आपको लौटाना पड़ेगा। जब हमें ग्यारह लाख रुपए और लौटाना पड़ेगा तो मुझे सिंपल सी बात बताइए, बेसिक सी बात बताइए कि जब हम preference share को ग्यारह लाख लौटाएंगे तो अब हमें बताइए सीआरआर कितना बनाना है।
सीआरआर आपको बनाना होगा। मैंने बोला हमेशा रहेगा, समझ में आई बात आपको? यानी कितना? अब मान लेते हैं कि हमारा वैसे डिस्काउंट पे कभी भी preference share रिडीम नहीं होगा, डिस्काउंट पे नहीं होगा, हमेशा होगा, या तो पार होगा या फिर, तो एक बात यहाँ से समझ में आ गया कि जितना preference share हमें रिडीम करना है उसके फेस वैल्यू के बराबर हमें क्या बनाना पड़ेगा, सीआरआर। अगर partly paid up preference share है तो पहले उसे fully paid up preference share बनाओगे, उसके बाद। चलो एक और एग्जांपल ले लेते हैं, तीसरा। तीसरा एग्जांपल है टेन परसेंट हमारा preference share कैपिटल है और ये नंबर है हमारा कितना सर, दस हजार, और पेड अप वैल्यू यहाँ पे पेड जो किया हुआ है वो करा हुआ है इन्होंने अस्सी रुपए, यानी सर टोटल मिला के आठ लाख रुपए हमारे पास आ चुका है। अब बताइए हमें सीआरआर कितना बनाना है, सीआरआर कितना बनाना है? तो सर जवाब यहाँ पे भी सीआरआर फेस वैल्यू के बराबर बनेगा, that is दस लाख। सर यहाँ पे तो आठ ही लाख है, तो पहले आप इसके अंदर और भी कॉल मंगवाएँगे, दो लाख रुपए का और कॉल मंगवाएँगे, तब आपका ये प्रोसेस सीआरआर का स्टार्ट हो सकता है। अगर आपका आठ लाख रुपए ही पेड अप, आठ लाख रुपए पेड अप रह गया तो आप सीआरआर के यानी redemption के प्रोसेस पे बढ़ ही नहीं सकते, क्योंकि लॉ क्या कहता है सर, लॉ कहता है कि आपको preference share रिडीम करने के लिए fully paid up preference share होना जरूरी है। तो अगर ये पार्टली पेड अप है तो redemption के प्रोसेस में आगे बढ़ सकते हो क्या? नहीं बढ़ सकते। तो पहले इसको किसमें कन्वर्ट करोगे? जब फुल्ली पेड अप में आप कन्वर्ट करोगे, चाहे जैसे भी करो, what ever वे हो, तो आपका दस लाख तो हो ही जाएगा नहीं ये। तो सीआरआर उसके बाद कितना बनेगा हमारा, दस लाख बनेगा। ठीक है, अगर मान लेते हैं यही हम फ्रेश इशू की बात करता हूं तो यहां पे भी फ्रेश इशू कितना होता है दस लाख, यहां पे भी फ्रेश इशू कितना होता है दस लाख, और यहां पे भी फ्रेश इशू कितना होता दस लाख रुपए का। समझ में आ रही है बात आपको? समझ में आ रहा है सर? सेकंड पॉइंट दोबारा एक्सप्लेन कर दो। बिल्कुल, सेकंड पॉइंट कौन सा है हमारा? ये सेकंड पॉइंट में क्या है कि टेन परसेंट preference share capital है और हमारा रिडीमेबल था टेन परसेंट प्रीमियम पे। सर रिडीमेबल किस पे था? टेन परसेंट प्रीमियम पे, मतलब दस लाख रुपए तो फेस वैल्यू है। मैं कहूँ दस रुपए वाले सामान को दस परसेंट प्रीमियम पे लौटाऊँगा तो मतलब मैं आपको ग्यारह रुपए लौटाऊँगा। तो सेम दस लाख रुपए पे दस परसेंट प्रीमियम का मतलब मैं आपको लौटाऊँगा कितना, ग्यारह लाख रुपए। लेकिन लॉ कहता है आपको सीआरआर सिर्फ फेस वैल्यू के बराबर बनाना है, प्रीमियम का नहीं बनाना है। तो सर आप कितना प्रीमियम, फेस वैल्यू कितना है इसका दस लाख, तो इसलिए हमने सीआरआर कितना बनाया यहाँ पे दस लाख रुपए का यहाँ पे फेस वैल्यू बता दिया।
डिस्काउंट पे तो था ही नहीं अभी। डिस्काउंट वाला मैंने ये कहा कि कंपनी जो है वो preference share को redemption जो डिस्काउंट पे नहीं कर सकते, और आप करना भी क्यों चाहोगे? आप मुझे सौ रुपए दो मैं आपके लौटाऊंगा, तो that is redemption. मैंने बोला आप सौ दे दो आपको नब्बे लौटा दूंगा, तो क्या ऐसा पॉसिबल? अगर ऐसा पॉसिबल होगा तो दिन भर मैं यही करता रहूंगा, सौ रुपए ले लूंगा नब्बे देता रहूंगा, सौ रुपए ले लूंगा नब्बे, बीस साल का क्या इंतजार करना, दिन में सौ बार कर लेंगे, कमाई हो जाएगी दिन भर की। तो आपसे जितने पैसे मैं लूंगा आपको रिटर्न उससे कम नहीं करूंगा, क्योंकि आप ही एग्री नहीं होगे, मुझे उससे ज्यादा ही करना होगा। तो डिस्काउंट पे redemption पॉसिबल नहीं होता, लेकिन कई बार हो सकता है वो लॉ के अगेंस्ट जाएगा, लेकिन फिर भी हम करेंगे, आगे देखेंगे हम कन्वर्जन वाले केस में, ठीक है ना।